नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आज के इस वीडियो में। दोस्तों full and final PF withdrawal को लेकर ईपीएफओ का एक नियम है कि अगर आपका पीएफ अमाउंट पचास हज़ार रुपये से ज़्यादा है और आपकी सर्विस हिस्ट्री पाँच साल से कम है, तो अगर ऐसी कंडीशन में आप full and final PF withdrawal करते हैं तो आपके पीएफ अमाउंट से दस परसेंट टीडीएस काट लिया जाएगा। और इसे बचाने के लिए हमें Form 15g को अपलोड करना होता है। Form 15g को अपलोड करने से पहले इस फॉर्म को हमें इन हैंड भरना होता है। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको यही बताने वाला हूँ कि Form 15g को हमें कैसे भरना है, Form 15g के अंदर हमें क्या क्या जानकारियाँ भरनी है जिससे कि हमारे पीएफ अमाउंट से 10 परसेंट टी ना काटा जाए। तो आज की इस वीडियो को आप ध्यान से और पूरा जरूर देखें, क्योंकि Form 15g के अंदर अगर एक भी जानकारी गलत आपने लिख दी तो हो सकता है कि आपका पीएफ क्लेम रिजेक्ट हो जाए या फिर आपके पीएफ अमाउंट से 10 परसेंट टी काट लिया जाए। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। और वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि ईपीएफ से जुड़ी जानकारी आपको इस चैनल पर मिलती रहेगी। दोस्तों, Form 15g को कैसे भरा जाता है ये बताने से पहले मैं आपको थोड़ी जानकारी दे देता हूँ कि अभी तो मैं अपने लैपटॉप की स्क्रीन पर आपको बताऊंगा कि Form 15g को कैसे भरा जाता है, लेकिन आपको इस फॉर्म को इन हैंड भरना है। इसके लिए आपको इस फॉर्म को डाउनलोड करना है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक मिल जाएगा, उस लिंक की मदद से आप इस फॉर्म को डाउनलोड कर सकते हैं। फॉर्म को डाउनलोड करने के बाद में इस फॉर्म को आपको प्रिंट निकलवाना है, फिर इसे इन हैंड भरना है। फॉर्म को भरने के बाद में, कंप्लीट करने के बाद में जब आप ऑनलाइन क्लेम करेंगे तब इसे आपको अपलोड कर देना है। फॉर्म को अपलोड करने की भी एक अपनी प्रोसेस है, उस प्रोसेस को मैं वीडियो के लास्ट में आपको बताऊंगा। तो चलिए जानते हैं कि Form 15g को कैसे भरा जाता है। तो मैं आ चुका हूं कंप्यूटर स्क्रीन पर। यहाँ आपको दिखाई दे रहा होगा Form 15g। अब इस फॉर्म को हम कंप्लीट फिल करते हैं। तो यहाँ एक नंबर के कॉलम में आपको पीएफ मेंबर्स का नाम यानी कि आपका नाम लिखना है। उसके बाद दो नंबर के कॉलम में पीएफ मेंबर्स का पैन कार्ड नंबर आ जाएगा। तीन नंबर के कॉलम में आपको इंडिविजुअल लिखना है, यानी कि आप अपने खुद के लिए ये फॉर्म भर रहे हैं। इसके बाद में आपको प्रीवियस ईयर में फाइनेंशियल ईयर लिखना है। अब यहाँ पर आपको थोड़ा कंफ्यूजन हो सकता है। प्रीवियस ईयर में आपको रनिंग फाइनेंशियल ईयर इंटर करना है, यानी कि अभी जो रनिंग फाइनेंशियल ईयर है 2021-22, लेकिन अगर आप 31 मार्च 2022 के बाद में Form 15g अपलोड करते हैं तो आपको प्रीवियस ईयर में 2022-2023 लिखना है। अगला ऑप्शन है रेसिडेंशियल स्टेटस, इसमें रेसिडेंस लिख देना है। उसके बाद छः नंबर के कॉलम से लेकर चौदह नंबर के कॉलम तक आपको आपका एड्रेस एंटर करना है। जैसे यहाँ आपको फ्लैट नंबर या ब्लॉक नंबर लिखना है। अगला ऑप्शन है नेम ऑफ प्रीमिसेस। अगर आप किसी बिल्डिंग में रहते हैं या सोसाइटी में तो आपको उसका नाम यहाँ पर लिख देना है, वरना आप इसे ब्लैंक भी छोड़ सकते हैं। अगला ऑप्शन है रोड स्ट्रीट लेन, यहाँ रोड लिखना है, आपका घर किस रोड से लगा हुआ है, जैसे A B road, M G road, इस तरह के, ये आपके आधार कार्ड में लिखा होगा। अगला ऑप्शन है एरिया लोकेलिटी, यानी कि आपकी कॉलोनी का नाम, आप जहाँ पर रहते हैं वो आपको यहाँ पर लिखना है। अगला ऑप्शन है टाउन सिटी डिस्ट्रिक्ट, इसमें आपको आपकी सिटी का नाम लिख देना है। फिर आपको आपके स्टेट का नाम लिखना है।
उसके बाद पिन लिखना है, यानी कि पिन कोड। अगर आपको नहीं पता है तो वो भी आप अपने आधार कार्ड से देख सकते हैं। उसके बाद ईमेल चाहे तो आप लिख सकते हैं। उसके बाद है टेलीफोन नंबर, आपको आपका मोबाइल नंबर भी यहाँ पर लिखना है। अब इसके बाद आते हैं पंद्रह नंबर के कॉलम में लिखा हुआ है whether assessed to tax under the income tax act 1961। इसमें आपको नो पर क्लिक कर देना है। अगर आप इसका मतलब जानना चाहते हैं तो वो मैं आपको बता देता हूँ कि अगर आप इनकम टैक्स रिटर्न भरते हैं तो यस पर क्लिक करना है, और अगर यस पर क्लिक कर रहे हैं तो आपने लास्ट जिस फाइनेंशियल ईयर में इनकम टैक्स रिटर्न फाइल किया था उसका अगला फाइनेंशियल ईयर आपको यहाँ पर लिख देना है। जैसे अगर आपने इस फाइनेंशियल ईयर यानी कि 2021-22 में इनकम टैक्स रिटर्न फाइल किया है तो इसका असेसमेंट ईयर होगा 2022-23, तो वो आपको यहाँ पर लिख देना है। अब चलते हैं 16 नंबर के कॉलम पर। यहाँ लिखा है estimate income for which this declaration is made. इस कॉलम में आपको अमाउंट लिखना है, जितना अमाउंट आपके पीएफ अकाउंट में है और जिसे आप निकालना चाहते हैं वो कितना भी हो सकता है, साठ हज़ार, सत्तर हज़ार, जो भी हो उसे आपको यहाँ पर लिख देना है। लेकिन ध्यान रहे कि आपको सिर्फ पीएफ अमाउंट ही लिखना है, पेंशन अमाउंट नहीं लिखना है। अब आते हैं सत्रह नंबर के कॉलम पर। इस कॉलम में आपको फिर से अमाउंट लिखना है, लेकिन क्या लिखना है पहले उसे ध्यान से सुन लीजिए कि आप जिस फाइनेंशियल ईयर में इस फॉर्म को भर रहे हैं उस फाइनेंशियल ईयर में आपकी कितनी इनकम हुई है। अब इसे थोड़ा आसानी से समझते हैं कि मान लीजिए अगर इस फॉर्म को अभी आप मार्च 2022 में भर रहे हैं तो 2021-22 इस फाइनेंशियल ईयर में आपकी टोटल इनकम कितनी होगी। तो एक उदाहरण के लिए मान लेते हैं कि आपकी इनकम एक लाख है, तो हम मानकर चलते हैं एक लाख रुपए। तो इस एक लाख रुपए में आपको ये अमाउंट भी प्लस कर देना है जो अमाउंट आपने 16 नंबर के कॉलम में लिखा है। तो आपकी पूरे फाइनेंशियल ईयर की जो इनकम हो जाएगी वो एक लाख साठ हज़ार रुपये हो जाएगी। अब आ जाते हैं अठारह नंबर के कॉलम में। यहाँ लिखा है details of form number fifteen G other than this form filled during the previous year if any. इसका मतलब है कि आपने इस Form 15g का इस्तेमाल और कहाँ कहाँ किया है। जैसे कि एक तो आप अपने पीएफ अकाउंट के लिए कर रहे हैं, दूसरा आपने कहाँ पर इस फॉर्म को लगाया है। जैसे बैंक में भी इस फॉर्म को लगाना होता है, बैंक में एफडी पर इंटरेस्ट मिलता है, उसके लिए भी इस फॉर्म को लगाना पड़ता है। तो अगर आपने इस फाइनेंशियल ईयर में पहले भी कभी फॉर्म नंबर 15g को इस्तेमाल किया है तो उसकी जानकारी आपको यहाँ पर दे देना है। तो यहाँ पर आपको नंबर लिख देना है कि आपने इस फाइनेंशियल ईयर में कितने फॉर्म इस्तेमाल किए हैं, उसके सामने आपको अमाउंट लिख देना है कि कितने अमाउंट के लिए आपने इस फॉर्म को इस्तेमाल किया है। अब आ जाते हैं 19 नंबर के कॉलम में। यहाँ आपको आपके पीएफ अकाउंट की डिटेल एंटर करना है, जैसे यूएन नंबर और पीएफ अकाउंट नंबर लिखना है। उसके बाद नेचर ऑफ इनकम, तो यहाँ आपको ई पी एफ विड्रॉल लिख देना है। फिर उसके बाद अगला कॉलम है section under which tax is deductible, यहाँ आपको 192 ए लिख देना है। फिर अमाउंट ऑफ इनकम, यहाँ आपको वही अमाउंट लिखना है जो आपने कॉलम नंबर 16 में लिखा है।
यानी कि आपका पीएफ अमाउंट। उसके बाद यहाँ आपको सिग्नेचर कर देना है। उसके बाद है डिक्लेरेशन वेरिफिकेशन। ये एक डिक्लेरेशन है कि आप ये एग्री करते हैं कि आपने ऊपर जो भी जानकारी लिखी है वो सभी सही है। तो आपको यहाँ आई के बाद में आपका यानी कि पीएफ मेंबर्स का नाम लिख देना है। उसके बाद यहाँ लिखा है for the previous year ending on. अब यहाँ आपको प्रीवियस ईयर की एंडिंग तारीख लिखना है, यानी कि रनिंग फाइनेंशियल ईयर की जिस फाइनेंशियल ईयर में आप ये फॉर्म भर रहे हैं वो कब खत्म होगा वो तारीख आपको यहाँ पर लिख देना है। तो अगर आप मार्च 2022 में ये फॉर्म भर रहे हैं तो आपका प्रीवियस ईयर एंड होगा 31 मार्च 2022 को। लेकिन अगर आप मार्च 2022 के बाद में ये फॉर्म भरते हैं तो आपका प्रीवियस ईयर खत्म होगा 31 मार्च 2023 में। उसके बाद है असेसमेंट ईयर, यहाँ आपको आने वाला फाइनेंशियल ईयर लिखना है। जैसे अगर आप अभी मार्च 2022 में ये फॉर्म भरते हैं तो आपका असेसमेंट ईयर होगा 2022-23। लेकिन मार्च 2022 के बाद में अगर आप ये फॉर्म भरते हैं तो आपका असेसमेंट ईयर होगा 2023-24। उसके बाद फिर से प्रीवियस ईयर लिखना है, फिर असेसमेंट ईयर लिखना है, अब उसके बाद में प्लेस लिखना है यानी कि आपकी सिटी, फिर डेट लिख दीजिए, उसके बाद साइन कर दीजिए और फिर ये फॉर्म आपका कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद इस फॉर्म का एक और पेज है पार्ट टू, इस पेज को ऐसे ही छोड़ देना है, इसे पीएफ ऑफिस द्वारा भरा जाएगा, लेकिन इस पेज को आपको अपलोड जरूर करना है। अब आपका ये फॉर्म कंप्लीट हो चुका है। अब इस फॉर्म को भरने के बाद में क्या करना है चलिए जानते हैं। दोस्तों अब आपने इस फॉर्म को कंप्लीट भर लिया है, सभी जानकारियाँ लिख दी है। इस फॉर्म को अब आपको अपलोड करना है, लेकिन अपलोड करने से पहले आपको इस फॉर्म की पीडीएफ कॉपी बनवानी है, क्योंकि form 15G PDF format में ही अपलोड होता है। अब अपलोड कहाँ पे करना है ये भी आप देख लीजिए। जैसा कि अभी आप यहाँ देख सकते हैं लिखा हुआ है अपलोड Form 15g, यहाँ पर आपको इस फॉर्म को अपलोड कर देना है। ये ऑप्शन आपको तभी देखने को मिलेगा जब आप फॉर्म 19 को सबमिट करेंगे। दोस्तों आज की इस वीडियो में हमने जाना कि Form 15g में क्या-क्या जानकारी भरी जाती है, कैसे उसे कंप्लीट किया जाता है, कैसे उसे अपलोड किया जाता है। दोस्तों उम्मीद करता हूं कि Form 15g के बारे में मैं आपको सही जानकारी बता पाया हूं। वीडियो आपको पसंद आया हो तो लाइक जरूर करें, चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करें, क्योंकि ईपीएफओ से जुड़ी जानकारी आपको इस चैनल पर मिलती रहेगी।